नमस्कार, स्वागत है आप सभी का वीडियो गुरु में। और आज हम लोग बात करने वाले हैं यहाँ परसेंटेज की। तो परसेंटेज या प्रतिशतता ये होता क्या है? It is a study where we use percent, यानी ये वो का, मतलब आपकी प्रोसेस है जिसमें हम परसेंट का इस्तेमाल करते हैं। अब मैंने कहा प्रतिशत का इस्तेमाल करते हैं, परसेंट का इस्तेमाल करते हैं, तो आपके मन में आता है व्हाट इज परसेंट, परसेंट क्या है, प्रतिशत है क्या? तो देखो हम लोगों ने बहुत बार बच्चों यहाँ पर देखा होगा कि आपने देखा होगा कहीं पे लिखा होगा 20 और इस तरीके का साइन। ये साइन का मतलब होता है परसेंट, और ये जो 20% लिखा हुआ है तो आप कहोगे सर ये तो हमको भी पता है, हम भी पढ़ते आ रहे हैं, 20% लिखा है ये, पर ये परसेंट है क्या? तो देखो अगर मैं नाम को ब्रेक करूं, पर और सेंट, ये नाम है पर और सेंट, नाम को ब्रेक किया। पर का मतलब क्या होता है? प्रति, और सेंट का मतलब शत हिंदी में। पर, पर या पर, प्रति का मतलब हुआ फॉर एवरी, यानी प्रत्येक। सेंट या शत का मतलब हुआ 100, ठीक है, 100, यानी फॉर एवरी 100, प्रत्येक 100 के लिए, कहने का मतलब है। अब प्रत्येक 100 के लिए क्या मतलब? इसका मतलब हुआ कि अगर आप कहीं पे लिखते हैं, मैं मान लेता हूं कि 520% ऑफ 500, यानी 500 का 20%। तो इस स्टेटमेंट का मतलब क्या हुआ? इस स्टेटमेंट का मतलब हुआ कि अगर 500 को, किसको, 500 को मैं 100 बराबर हिस्सों में बांटूं, इस 500 को कितने बराबर हिस्सों में बांटूं? 100 बराबर हिस्सों में बांटूं, तो क्या होगा, इसके 20 टुकड़े के बराबर ये वैल्यू होगी। मतलब अगर मैं आपसे कहता हूं कि मान लीजिए कोई राम है, ठीक है, ये राम है, मिस्टर, मिस्टर राम, इन्हें 20% ऑफ रुपीज 500 मिलना है, ठीक है। तो यहां पे इसका मतलब क्या हुआ कि जो राम थे उन्हें 500 के अगर 100 टुकड़े कर दिए जाएं तो वो 100 टुकड़ों में से 20 टुकड़े इन्हें मिल जाएंगे, ठीक है। होलसेल कि if we divide 500 in 100 equal parts then Ram will get 20 parts of it. Clear है बात? अब।
हंड्रेड इक्वल पार्ट्स पे कैसे बांटा? मतलब अगर मैं आपसे कहता हूं सौ पार्ट, सौ पार्ट्स बराबर है फाइव हंड्रेड के, तो एक पार्ट में कितना आएगा? फाइव रुपीज आएगा। सौ पार्ट में पांच सौ रुपये आ रहे हैं तो एक पार्ट में पांच रुपये आएगा। तो बीस पार्ट में कितना आएगा? बीस पार्ट में आपका आ जाएगा फाइव इंटू ट्वेंटी यानी कि हंड्रेड। यानी राम जो थे उन्हें पांच सौ में से सौ रुपए मिल गए, पांच सौ में से सौ रुपए मिल गए। ये एक तरीके का डिफाइन करने का तरीका होता है। अब इसका इस्तेमाल कैसे करते हैं या क्यों इस्तेमाल करते हैं? मान लो यहां पर अभी हमें पांच सौ रुपए डिफाइंड नहीं होता, यहां पे पांच सौ रुपए डिफाइंड नहीं होता, आपसे कहा जाता है राम को किसी बिजनेस में कुछ भी जो प्रॉफिट हो रहा है उसका बीस परसेंट मिलेगा, ट्वेंटी परसेंट ऑफ प्रॉफिट। यानी डिसाइड क्या हुआ कि जो भी लाभ हो रहा है उसके हम सौ बराबर टुकड़े करेंगे और उन सौ टुकड़ों में बीस टुकड़े किसको दे देंगे? राम को, है ना। तो परसेंट का इस्तेमाल हमारा मेनली किस चीज में होता है? किसी भी एक बड़ी चीज को इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करना, एक प्रॉपर वैल्यू में उसको डिफाइन कर देना। फॉर एग्जाम्पल, हमने परसेंट सबसे पहले स्कूल में पढ़ा और स्कूल में कहां सबसे पहले देखा, उसका यूज देखा अपने रिजल्ट में। यूज कहां देखा? रिजल्ट में। रिजल्ट में क्या आता था आपका कि भैया इस बार आपके सेवेंटी परसेंट आए हैं। अब ये सेवेंटी परसेंट क्या होता था, हमें क्लासीफाई करने में मदद करता था। सेवेंटी परसेंट क्लासीफाई करने में क्या मदद करता है कि अगर आपके पांच सब्जेक्ट है और प्रत्येक सब्जेक्ट सौ मार्क्स का है, यानी पांच सौ मार्क्स में अगर हम इसे सौ बराबर टुकड़ों में बांटे तो सत्तर परसेंट इसके आने का मतलब क्या है, पांच सौ के अगर सौ इक्वल पार्ट हो रहे तो उसमें से सत्तर पार्ट इसको मिल जा रहे हैं। या मान लो अगर छह सब्जेक्ट हो जाते तो छह सौ मार्क्स, तो छह सौ का सत्तर परसेंट, यानी जितने सब्जेक्ट है वो होते जाते उतने परसेंट में कोई फर्क नहीं पड़ता, एक यूनिक वैल्यू हमने डिफाइन करने का तरीका निकाल लिया। ठीक है, तो ये परसेंट हो गया फॉर एवरी हंड्रेड, यानी कोई भी एक चीज है उसे होल में सौ माना और फिर उसके सौ बराबर टुकड़े करके जो कुछ टुकड़ा किसी को मिल रहा है, यानी किसी भी चीज को एक होल मान के उसके हंड्रेड इक्वल पार्ट्स कर देना और फिर डिफाइन करना उसमें से कितना पार्ट किसी को मिल रहा है, ये हो गया परसेंट। ठीक है, अब यहां पे अभी मैं इतनी देर से ये साइन लगा रहा था, इस साइन का मतलब क्या है? इस साइन का मतलब क्या है? फॉर एवरी हंड्रेड परसेंट है ना, ये ये साइन किसका है? परसेंट। और परसेंट का मतलब ही मैंने आपको बताया फॉर एवरी हंड्रेड, तो फॉर एवरी हंड्रेड का मतलब हो गया one upon hundred. For every hundred का मतलब, परसेंट का मतलब वन अपॉन हंड्रेड।
ठीक है, फॉर एवरी 100, इसलिए 100 से डिवाइड। अगर मुझे कहीं पे परसेंट का साइन लगाना हो तो मैं क्या करूँगा, मल्टीप्लाई बाय 100 करूँगा तो मेरे पास 100 की वैल्यू आ जाएगी। मल्टीप्लाई बाय 100 करूँगा तो मेरे पास 100 की वैल्यू आ जाएगी। अब ये रखते कैसे हैं उसकी बात करते हैं, ठीक है। अब ये इस्तेमाल कैसे होगा, मान लीजिए नीचे हमेशा वो वैल्यू आएगी जिससे हमें कंपेयर करना होगा, नीचे हमेशा वो वैल्यू आएगी जिससे हमें कंपेयर करना होगा और ऊपर वो वैल्यू आएगी जिससे क-, जिसका कंपैरिजन चल रहा है। यानी कि अगर मैं कहता हूँ आपने 400 मार्क्स स्कोर किए आउट ऑफ 500, तो हम लोग क्या करते थे, 400 ऊपर, क्यों? क्योंकि इसका कंपैरिजन करना है। किससे कंपैरिजन करना है, 500 में से, 500 में से आ रहा है ना, तो नीचे 500 ऊपर 400 इंटू 100 कर दूँगा मैं, इंटू क्या कर दूँगा, 100 कर दूँगा मैं, तो मेरे पास वैल्यू आ जाएगी। इंटू 100 कर दूँगा, चार सौ बटे पाँच सौ इंटू हंड्रेड करूँगा, मेरे पास वैल्यू आ जाएगी, ठीक है। इसी प्रकार से अगर मेरे से कहा जा रहा है 500 का 70%, तो 500 का 70% कैसे, 500 का 70 और परसेंट के लिए नीचे 100। 70% ऑफ 500 का मतलब 500 का 70 से मल्टीप्लाई और परसेंट हटाऊँगा तो नीचे 100 आ जाएगा। अब इसे हम लोग थोड़ा सा स्टेटमेंट की मदद से समझते हैं, है ना। चलो पहला स्टेटमेंट लाते हैं अपन, यहाँ पे देखो हेल्पफुल स्टेटमेंट। अब लिखा जा रहा है A is what percent of B, A B का कितना प्रतिशत है। अब स्टेटमेंट से हमें क्या समझ में आ रहा है, A is what percent of B कहा जा रहा है, यानी हमें किससे कंपेयर करना है, ये, ये हमारा बेस है कंपैरिजन के लिए। तो अगर ये हमारा बेस है तो इसको हमने मान लिया बी, ठीक है। हमें कंपेयर किससे करना है, बी से। क्यों, A is what percent of B, B का बी से रिलेशन बन रहा है ना, तो बी से रिलेशन बन रहा है, बी से हमें कंपेयर करना है तो बी बेस, और ए को कंपेयर करना है तो ए ऊपर इंटू 100, ठीक है। A is what percent more और लेस देन बी, फिर से अभी कंपेयर बी से ही करना है, कंपेयर बी से करना है। अब ए कम या ज्यादा है ये हम कैसे ज्ञात करेंगे, हम क्या करते हैं ए माइनस बी कर देंगे, क्योंकि कितना ज्यादा है या कम वो कैसे पता चलेगा, ए और बी के डिफरेंस से पता चलेगा। वो कैसे पता चलेगा, ए और बी के डिफरेंस से पता चलेगा, ठीक है। तो ए और बी का डिफरेंस निकाला, अगर ए और बी का डिफरेंस ए माइनस बी करने पर आपके पास नेगेटिव वैल्यू आ रही है, ए माइनस बी करने पर अगर नेगेटिव वैल्यू आ रही है इसका मतलब ए लेस है, ए माइनस बी करने पे अगर आपके पास पॉजिटिव वैल्यू आ रही है यानी बी, आ, लेस है, सही है। यानी अगर ये नेगेटिव आया तो ए लेस और पॉजिटिव आया तो बी लेस यानी ए मोर।
है ना। अच्छा, A is X percent more than और लेस देन बी। अब देखो इसको करने का सबसे बेस्ट तरीका क्या है, अगर बी बेस था मेरा, बी बेस है, अगर मैं स्टेटमेंट को फॉलो करूं तो A is X percent more और लेस देन बी, अगर वो एक्स परसेंट मोर है बी से तो आप क्या कहोगे, बी प्लस बी का एक्स परसेंट ऐड करूंगा तो ए आ जाएगा, क्योंकि इतना ज्यादा है ए। एग्जाम्पल समझना। अब मैं बी इसमें से कॉमन ले लूं तो मेरे पास क्या आ रहा है, हंड्रेड प्लस एक्स बटे सौ इक्वल टू ए। यहीं पे अगर लेस हो जाएगा तो बी हंड्रेड माइनस एक्स बटे सौ, ये किसके लिए, मोर के लिए केस है और ये लेस के लिए। अब देखो, लेकिन अगर मैं यहां पर एक कॉन्सेप्ट लेके चलूं कि बी अगर सौ है, बी अगर सौ है तो ए अगर मोर है तो आप सीधे सीधे हंड्रेड प्लस एक्स ले सकते हो, और अगर लेस है तो आप हंड्रेड माइनस एक्स ले सकते हो। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं आपसे कहता हूं ए जो है वो ट्वेंटी परसेंट मोर है बी से, A is twenty percent more than B, A is twenty percent more than B, तो आप क्या कहोगे कि बी अगर सौ है तो ए क्या हो जाएगा, सौ प्लस बीस यानी कि एक सौ बीस। ठीक है, बहुत सिंपल सा कॉन्सेप्ट था, यही स्टेटमेंट का हम इस्तेमाल करते हैं। आगे बढ़ते हैं और पार्ट को देखते हैं। इसके बाद आपका आता है percent value and fraction value. अब percent value and fraction value क्या है? देखिए, अगर मैं कभी भी कोई वैल्यू को डिफाइन करता हूं, मान लीजिए मैं आपके मार्क्स की बात कर रहा हूं, तो आप देखिए जब भी हम फ्रैक्शन में बात करते हैं, हम किसी भी चीज को पूरा मानते हैं तो वन मान लेते हैं, किसी भी चीज को पूरा मानते हैं तो वन मान लेते हैं, किसी एक चीज में, कोई एक काम में, कोई एक, एक मान के चलते हैं ना। और परसेंट में जब भी हम कोई चीज लेते हैं तो उससे कितना मानते हैं, सौ। ठीक, अब देखो अगर मुझे परसेंट वैल्यू को फ्रैक्शन वैल्यू में लेना है तो अगर मैं आपसे कहता हूं ये ऐसे लिखा, ये आपकी परसेंट वैल्यू हो गई, ये आपकी क्या हो गई, परसेंट वैल्यू हो गई। अब इसे फ्रैक्शन वैल्यू में करना है तो फ्रैक्शन कैसे बनेगा, अगर मैं ये परसेंट का साइन हटा दूं तो ये क्या हो जाएगा, वन अपॉन हंड्रेड। ये जो वन आया ये आपकी फ्रैक्शन वैल्यू। इसी तरीके से अगर मैं यहां पे लिख दूं पचास परसेंट, तो पचास और परसेंट का साइन हटा मतलब वन अपॉन हंड्रेड, पचास से ये दो बार चला गया, एक बटे दो फ्रैक्शन में आ गया। मैंने यहां पे लिखा पच्चीस परसेंट, पच्चीस परसेंट का साइन हटा, एक बट्टे सौ आ गया, चार, एक बट्टे चार। तो यह आपका क्या हो गया, परसेंट वैल्यू, जिनके साथ परसेंट आ रहा है अगर उनकी परसेंट साइन हटा दे तो वो कुछ फ्रैक्शन में वैल्यू देंगे, वो आपकी फ्रैक्शन वैल्यू, यानी आपका प्रतिशत मान, वो भिन्न मान। अब इनका इस्तेमाल हम लोग बहुत हद तक करते हैं, इनका इस्तेमाल हम लोग बहुत हद तक कर रहे हैं। यार आज पता नहीं क्या हो रहा है, यहां पर खुजली सी हो रही है, है ना। चलो आगे बात करते हैं, ठीक है। अगर हम आगे बात करें तो ये बात क्लियर हो गई, परसेंट वैल्यू फ्रैक्शन वैल्यू कैसे होती है। अगर फ्रैक्शन वैल्यू से परसेंट वैल्यू निकालनी है, यानी अगर आपके पास लिखा है मान लीजिए एक बट्टे पांच, ये फ्रैक्शन वैल्यू है, एक बट्टे पांच फ्रैक्शन वैल्यू है, मुझे परसेंट में चाहिए तो मैं इंटू हंड्रेड, पांच से बीस बार यानी बीस परसेंट, ठीक है। एक बट्टे पांच को मैं क्या लिख सकता हूं, बीस परसेंट भी लिख सकता हूं, क्लियर। तो ये कुछ परसेंट वैल्यू है, फ्रैक्शन वैल्यू है, आप देख सकते हैं। एक का मतलब सौ परसेंट, एक बट्टे दो का मतलब पचास परसेंट, एक बट्टे तीन का मतलब तैंतीस सही एक बट्टे तीन, एक बट्टे चार पच्चीस, एक बट्टे पाँच बीस, एक बट्टे छः सोलह सही दो बट्टे तीन, एक बट्टे सात चौदह सही दो बट्टे सात, एक बट्टे आठ साढ़े बारह परसेंट, एक बट्टे नौ, एंड सो ऑन। आप देखिए मैंने आपको बहुत सारे यहाँ पे याद करने के लिए दिए गए, ठीक है। इसी प्रकार से अगर मैं और बात करूं तो कुछ और भी दे रखा है, जैसे दो बट्टे तीन का मतलब होता है छियासठ सही दो बट्टे तीन, तीन बट्टे चार का मतलब होता है पचहत्तर परसेंट, दो बट्टे पाँच का मतलब होता है चालीस परसेंट, तीन बट्टे पाँच का मतलब होता है साठ परसेंट, चार बट्टे पाँच का मतलब होता है अस्सी परसेंट, सो ऑन। तो मैंने कोशिश करी है आपको सारी परसेंट ऑफ फ्रैक्शन वैल्यू देने के लिए, आप उसको याद कर सकते हो, उस पर प्रैक्टिस कर सकते हो। जैसे जैसे आप प्रैक्टिस करेंगे आपको इसमें इंप्रूवमेंट नजर आएगा। चलिए अब इनके सवालों की जरा बात कर लेते हैं। तो जैसे आप यहाँ पे देखिए आपके सामने पहली कंडीशन क्या है, ये बेसिक अभी मैंने आपको प्रैक्टिस करने के लिए दिया है। एक वन टू टू फाइव का ट्वेंटी परसेंट यानी twenty percent of one hundred and one thousand two hundred and twenty five. तो ट्वेंटी परसेंट का मतलब वन बाय फाइव होता है, अभी हमने निकाला। ट्वेंटी परसेंट का मतलब क्या होता है, वन बाय फाइव। अब मुझे किससे निकालना है, वन टू टू फाइव। तो अब मैंने कहा पांच से इसे डिवाइड करूं, फाइव टू जा टेन, टू बचा, ट्वेंटी टू हो जाएगा। फाइव से कितनी बार जाएगा, फोर टाइम्स। फाइव से कितनी बार जाएगा, फोर टाइम। तो कितना हो गया आपका, ट्वेंटी हो गया, टू बचा। अब ये टू से कितनी बार जाएगा, फाइव टाइम्स। तो आपका आंसर कितना हो जाएगा यहाँ पे, टू फोर्टी फाइव, यानी option fourth, option fourth two forty five will be your answer. Clear है इतनी बात?
यहां तक किसी को दिक्कत होगी नहीं। चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ, देखते हैं अगला सवाल क्या है। अगला सवाल कह रहा है eighty seven one by two percent of two four zero eight. अब इसके दो तरीके हैं। पहला तरीका क्या है, मुझे पता है इसकी वैल्यू क्या है, मुझे पता है इसकी वैल्यू सात बटे आठ होती है। अगर मुझे याद है सेवन बाय एट तब तो ठीक, मैं डायरेक्ट सेवन बाय एट कर लूंगा। अब मुझे याद नहीं तो मैं क्या करूंगा, मैं कहूंगा अगर मैं इसे सौ में से माइनस करके देखूं तो मेरे पास साढ़े बारह परसेंट आ रहा है, ठीक है। तो एक तरीका मुझे क्या समझ में आया कि ये साढ़े बारह परसेंट से कुछ रिलेटेड है। क्या है साढ़े बारह परसेंट से रिलेटेड? अगर मैं चाहूं तो इसको लिख सकता हूं वन माइनस साढ़े बारह परसेंट का मतलब होता है वन बाई एट, ये तो आपको याद होना चाहिए। एक, एक बट्टे दो, एक बट्टे तीन, एक बट्टे चार, एक बट्टे पाँच, एक बट्टे छः, एक बट्टे सात, एक बट्टे आठ, एक बट्टे नौ, इस तरीके से एक, एक बट्टे बारह, एक बट्टे तेरह आपको याद होना चाहिए एटलीस्ट ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव तक, तब तो मजा है, तब आप बहुत आसानी से चीजें कर पाओगे। तो अभी मैं इसे क्या लिख सकता हूं, one minus one by eight यानी सेवन बाय क्या किया, सौ में से साढ़े बारह परसेंट हटा दिया, सौ में से साढ़े बारह परसेंट हटाया तो eighty seven point five percent आ गया। एक तरीका ये हो गया, तो सेवन बाय एट रखा मैंने, तो seven by eight into two four zero eight. अब आठ से इसे डिवाइड किया तो थ्री जीरो वन, सेवन से मल्टीप्लाई किया seven zero two one, two one zero seven. Option second is the right answer. Two one zero seven option second is the right answer. चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ, देखते हैं अगला सवाल क्या है आप सभी के लिए। अब यहां पे क्या दिया गया है, 25% परसेंट ऑफ 2484। अब 25% परसेंट का मतलब हो गया one by four into two four eight four, पच्चीस परसेंट। कैसे, 25 और परसेंट का साइन हटा, नीचे 100 आया, 25 से चार बार, 20 परसेंट, बीस परसेंट, बीस है, परसेंट का साइन हटा, नीचे 100 आया, वन बाय फाइव, तो minus one by five into twenty five. अब देखिए फोर से इसे डिवाइड करूंगा, सिक्स टू वन, फाइव से इसे डिवाइड करूंगा फाइव हंड्रेड। तो अब आपके पास क्या आ रहा है, one two one, six twenty one में से फाइव हंड्रेड चला गया तो वन ट्वेंटी वन बचा, सिक्स ट्वेंटी वन में से फाइव हंड्रेड चला गया तो वन ट्वेंटी वन बचा। इक्वल टू में है क्वेश्चन मार्क, इक्वल टू में क्या है क्वेश्चन मार्क। तो मुझे पता चला ये इस तरफ आएगा तो रूट हो जाएगा, तो क्वेश्चन मार्क की वैल्यू आपकी आ गई 11, यानी ऑप्शन थर्ड। अब इस तरीके के सवाल में गलती क्या होती है, हम स्क्वायर भूल जाते हैं, हम ये स्क्वायर देखना भूल जाते हैं, 121 आंसर लगा देते हैं, ऑप्शन में भी है, पर अगर आप देखें तो 121 क्वेश्चन मार्क का स्क्वायर है, तो 121 किसका स्क्वायर है, 11 का, आंसर 11 हो गया। चलिए इतनी बात क्लियर हो गई सबको। बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ, देखते हैं अगला सवाल क्या है आपके लिए। अगला सवाल कह रहा है 83 one by three percent of eight one by three percent of eight sixty four. अब जिसको यहां पर भी पता है कि ये 16 सही दो बट्टे तीन है, 100 से 16 सही दो बट्टे तीन परसेंट कम करूंगा तब मेरे पास 83 वन बाय थ्री परसेंट आएगा, सही है। अब जिसको ये पता है तो वो क्या कह सकता है, A one minus one by six यानी फाइव बाई सिक्स, तो इसकी जगह मैं रख सकता हूं, अ, फाइव बाई सिक्स, ये आपका कितना है एट सिक्सटी फोर इंटू। अब देखो मुझे 8 से एक बट्टे तीन का मतलब नहीं पता, लेकिन मैं अगर उसको ओवरऑल लिखूं तो एट थ्री जा twenty four one, twenty five by three हो जाएगा। क्या हो जाएगा, ट्वेंटी फाइव बाई थ्री और परसेंट में। तो आप सीधे सीधे नीचे 100 रखोगे, आप देखिए एक बट्टे बारह, तो ये एक बट्टे बारह हो जाएगा। आप देखिए इस तरीके के सवालों में आप एक सिंपल सा लॉजिक लगा सकते हैं कि ऊपर अगर 25 बन रहा है, 25 का मतलब होता है वन बाय फोर, नीचे 3 और बचा था तो तीन इंटू चार, सीधे सीधे आप एक बट्टे बारह लिख सकते थे। ठीक है, क्या लिख सकते हैं, एट वन बाई थ्री का मतलब पच्चीस बट्टे तीन हो रहा है, 25 का मतलब एक बट्टे चार होता है, 25% का मतलब होता है एक बट्टे चार, तो 3 नीचे और है तो सीधे सीधे एक बट्टे तीन इंटू एक बट्टे चार, एक बट्टे बारह। अभी मान लो यहां पे लिखा होता six whole two by three, तो सिक्स थ्री जा एटीन प्लस टू ट्वेंटी, तो ये हो गया बीस, twenty by three, twenty by three को ट्वेंटी परसेंट का मतलब होता है एक बट्टे पांच into one by three, one by fifty, सही। तो आप इस तरीके से चीजों को लिख सकते हैं। तो अभी क्या आया हमारे पास, 864 का एक बट्टे बारह भाग इंटू फाइव बाय सिक्स। अब मैंने इसे देखा 6 से ये डिवाइड हो रहा है, सिक्स से ये डिवाइड हो रहा है, कितनी बार जा रहा है? सिक्स वन जा सिक्स, टू बचा ट्वेंटी सिक्स, सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर, टू बचा twenty four, twelve, forty four, twelve से ये चला जाएगा twelve times, twelve into five sixty. Answer आपका आ गया ऑप्शन सेकंड सिक्सटी। आंसर क्या आ गया? ऑप्शन सेकंड सिक्सटी। क्लियर है? चलिए, तो इस तरीके से आप कर सकते हैं। बढ़ते हैं अगले पार्ट की तरफ। अगला पार्ट क्या कह रहा है? What is the value of sixty six two by three percent of two twenty percent of one seven one zero. ठीक है, अब अगर मैं sixty six two by three percent को लिखना चाहूं तो इसको मैं क्या लिखता हूं? दो बटे तीन। अब दो सौ बीस परसेंट को कैसे लिखूंगा? दो सौ बीस परसेंट को, तो दो सौ बीस परसेंट का मतलब देखो two hundred plus twenty, two hundred का मतलब टू प्लस ट्वेंटी का मतलब फाइव, वन बाय फाइव। दो सौ बीस था तो टू हंड्रेड का मतलब टू और ट्वेंटी का मतलब वन बाय फाइव, तो फाइव टू ज़ा ten plus one, eleven by five. इसको लिखूंगा तो मैं क्या करूंगा? इलेवन बाय फाइव। तो मैंने टू ट्वेंटी का मतलब रखा इलेवन बाय फाइव। अब मल्टीप्लाई बाय वन सेवन वन जीरो, तीन से डिवाइड, तीन और पांच दोनों से डिवाइड हो रहा है। देखो वन सेवन वन नाइन हो गया तो तीन से डिविजिबल है, जीरो आ रहा है तो फाइव से डिवाइड, मैंने सीधे सीधे डिवाइड कर दिया पंद्रह से। तो फिफ्टीन से ये कितनी बार जाएगा? फिफ्टीन वन जा फिफ्टीन, बचा कितना? टू, ट्वेंटी वन हो गया। फिर करा तो फिफ्टीन वन जा फिफ्टीन, वन टाइम्स गया। अब कितना बचा हमारे पास? सिक्स, सिक्सटी हो गया। फिफ्टीन फोर जा सिक्सटी। दो का मल्टीप्लाई कर दूंगा तो ये कितना हो जाएगा? टू टू एट और उसमें मल्टीप्लाई बाय इलेवन, तो eight, eight plus two ten, one carry, two two four, one carry five और टू एज इट इज। तो two five zero eight, two five zero eight यानी option second is the right answer. सही है। तो इस तरीके के सवाल भी आप लोग इजीली करने पड़ेंगे, कर लेंगे। इस तरीके के सवाल आप देखिए आपके एग्जाम्स में आजकल आते हैं जो आपके ट्वेल्थ और टेंथ लेवल के आते हैं। टेंथ और ट्वेल्थ के लेवल के एग्जाम में इस तरीके के लेवल मतलब जो उन पर बेस होते हैं, चाहे वो फिर क्लरिकल हो, एमटीएस हो या आपका स्टेट लेवल में कोई इस तरीके का हो, तो वहां पे आप इस तरीके के सवाल बड़ी आसानी से देख सकते हैं। और ये कॉमन है आपका आजकल, ठीक है, कि लैंग्वेज में एक सिंप्लीफिकेशन के फॉर्म में सवाल आ जाए और उसे सॉल्व करने के लिए कहा जाए। चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल कह रहा है if twenty percent of a number is three fifty, किसी नंबर का ट्वेंटी परसेंट अगर थ्री फिफ्टी है देन फाइंड द नंबर। अब देखिए आपसे कहा जा रहा है यदि किसी संख्या का बीस परसेंट तीन सौ पचास है तो संख्या ज्ञात कीजिए। अगर बीस परसेंट का मतलब क्या होता है? एक बटे पांच।
बीस परसेंट का मतलब क्या होता है? वन बाय फाइव। इसका मतलब क्या हुआ कि अगर पूरा नंबर फाइव है तो उसका एक पार्ट, एक पार्ट तीन सौ पचास के बराबर, एक पार्ट तीन सौ पचास के बराबर, तो पाँच पार्ट कितने के बराबर हो जाएगा? थ्री फिफ्टी इंटू फाइव, तो zero five, thirty five into five कितना होता है? One seventy five, one seven five zero. तो आंसर आपका आ गया option fourth one seven five zero. ठीक है, चलो अब देखो इसको एक और तरीका है सॉल्व करने का, तो वो क्या है कि 350 20 परसेंट के बराबर है, तो जितने प्रतिशत के बराबर है उससे डिवाइड कर दो और जितने प्रतिशत की आवश्यकता है उससे मल्टीप्लाई कर दो। अभी संख्या की आवश्यकता थी यानी 100 परसेंट की आवश्यकता थी तो 100 से मल्टीप्लाई कर दिया। यूनिटरी मेथड लगाया, क्या? 20 परसेंट तीन सौ पचास के बराबर, तो एक परसेंट तीन सौ पचास बटे बीस के बराबर। तो जैसे ही मैंने 350 से को 20 से डिवाइड किया मेरे पास एक परसेंट की वैल्यू आ गई। अब मुझे जितने भी परसेंट की जरूरत है उसका मल्टीप्लाई, यानी जो भी नंबर जितने परसेंट के बराबर है, जो भी नंबर जितने परसेंट के बराबर है, अगर मैं उस नंबर को उतने परसेंट से डिवाइड कर दूं तो मेरे पास एक परसेंट की वैल्यू आ जाती है। अब मैं क्या करूंगा, रिक्वायर्ड परसेंटेज से मल्टीप्लाई, बात वही हो गई। देखो 20 से ये पांच बार, पांच इंटू साढ़े तीन सौ, one seven five zero answer. Whole concept वही है। अब ये जरूरत के हिसाब से हम पिक करते हैं कहां पे किसकी जरूरत है और किस तरीके के सवाल से हम उसे जल्दी प्रेफर करेंगे सॉल्व करना। चलिए अब इसी बात पे बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ, है ना। तो अगला सवाल क्या कह रहा है? अगला सवाल कह रहा है if 25% of a number is 36, किसी आ, संख्या का 25 प्रतिशत छत्तीस के बराबर है, then 125% of that number will be. अब देखो दोनों तरीके हैं। अब मैं क्या कर सकता हूं, 25% का मतलब होता है एक बटे चार, और 125% कैसे आएगा, वन प्लस एक बटे चार, सौ, एक सौ पच्चीस, सौ प्लस पच्चीस, यानी ये कितना हो जाएगा फाइव बाय फोर। अभी आपको पता है संख्या दोनों जगह ही चार चार है, संख्या दोनों ही जगह चार चार है, तो आप क्या कह सकते हैं कि 36 जो है वो एक के बराबर है, तो पांच कितने के बराबर होगा, तो पांच कितने के बराबर होगा, तो 36 इंटू पांच, thirty six into five, one eighty answer.
या आप इसको ऐसे समझिए कि a number is twenty, twenty five percent of a number is thirty six, one thirty, twenty five percent, यानी अपने आप से ही ये संख्या कितनी ज्यादा है, 25% है। तो आप क्या कह सकते हैं, अगर 25% का मतलब है 1/4, तो अगर संख्या 4 है तो 125 मतलब ये इससे एक भाग ज्यादा है। 25% का मतलब क्या है, 4 का एक भाग, यानी ये 4 से एक ज्यादा है, 4 से एक ज्यादा है, यानी नंबर हो गया 5 डिवाइड बाय 4। 25% का मतलब अगर 25% 1/4 है तो 125 का परसेंट का मतलब 4 से एक ज्यादा 5/4। अब हम लोग सॉल्व कर सकते हैं। या फिर अभी जो मैंने आपको मेथड बताया 36 डिवाइड बाय 25, 36 डिवाइड बाय 25 का मतलब हो गया 1%, मुझे चाहिए 125%, तो 25 से ये चला जाएगा 5 बार, 36 इंटू फाइव वन। हम डायरेक्टली परसेंट का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। सही है इतनी बात, है ना? अभी तक किसी के मन में डाउट? मुझे नहीं लग रहा अभी तक किसी के मन में अब डाउट आ रहा होगा। जो भी डाउट होंगे वो क्लियर होते चले गए होंगे। चलिए अगला सवाल, ये भी बहुत प्यारा सवाल है, देखिए ध्यान से। यहाँ पे कह रहे हैं if 80% of x equal to 50% of y, then x is what percent of y? 80% of x यानी कि 80% ऑफ एक्स बराबर 50% ऑफ वाई। परसेंट से परसेंट कैंसिल, जीरो से zero cancel, x upon y equal to five by eight. अब वो कह रहे हैं तो एक्स वाई का कितना परसेंट है, एक्स वाई का कितना परसेंट है, एक्स अपॉन वाई में अगर मैं 100 का मल्टीप्लाई कर दूं, एक्स अपॉन वाई में अगर मैं 100 का मल्टीप्लाई कर दूं तो मेरे पास वैल्यू आ जाएगी। तो एक्स अपॉन वाई की वैल्यू 5/8 आ रही है, यानी five by eight into hundred. आठ से ये आपका 4 से चला गया दो बार, 4 से ये चला गया 25, ये आपने मल्टीप्लाई किया तो वन सिक्सटी, अ, वन ट्वेंटी फाइव आ जाएगा डिवाइड बाय 2, यानी आपका आ गया 62.5% आंसर ऑप्शन 1। आंसर आ गया ऑप्शन 1। ठीक है, अब देखो इसको आप जल्दी कैसे कर सकते हो। जब भी इस तरीके का सवाल आए तो आप डायरेक्टली एक्स अपॉन वाई की वैल्यू लिख लीजिए। एक्स अपॉन वाई की वैल्यू, एक्स के सामने वाली वैल्यू एक्स के सामने, वाई के सामने वाली वैल्यू वाई के सामने। एक्स के सामने वाली वैल्यू 50%, वाई के सामने वाली वैल्यू 80%। परसेंट से परसेंट कैंसिल। अब ये आपका आ गया zero five upon eight. Y upon x पूछते, वाई अपॉन एक्स पूछते तो एट बाय फाइव हो जाता।
जो भी पूछा जाए क्वेश्चन के अकॉर्डिंग। अब फाइव बाई एट की परसेंट वैल्यू आपको पता है, नहीं पता, आपके दिमाग में एक बात आई कि पांच इंटू एक बटे आठ लिख सकता हूं, क्योंकि एक बटे आठ का मतलब होता है साढ़े बारह परसेंट, ये हम लोग डिस्कस कर चुके हैं। वन बाय एट का मतलब होता है साढ़े बारह परसेंट इंटू फाइव यानी सिक्सटी टू पॉइंट फाइव। एक सौ पच्चीस इंटू पांच छह सौ पच्चीस, एक सौ पच्चीस इंटू पांच छह सौ पच्चीस, एक पॉइंट था तो एक पॉइंट लगा दिया, sixty two point five percent answer आ जाएगा। क्या किया, मुझे x अपॉन वाई की वैल्यू पांच बटे आठ पता थी, तो पा-, पांच बटे आठ की वैल्यू याद है तो ठीक है, अगर याद नहीं है तो इसको मैं लिख सकता हूं पांच इंटू एक बटे आठ, और एक बटे आठ का मतलब होता है साढ़े बारह परसेंट। अब पांच इंटू साढ़े बारह किया, sixty two point five percent answer आ। सौ का इस्तेमाल करने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी, बड़ी आसानी से हम लोग ये इसलिए बता रहे हैं क्योंकि जब आपको प्रैक्टिस हो जाएगी तो ये पार्ट आप वर्बली कर लोगे, आपको चेकआउट करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, उसको ब्रेक करके लिखने की जरूरत नहीं पड़ेगी, आप वर्बली करने लगोगे। ठीक है, चलिए अगला सवाल। अगला सवाल क्या कह रहा है, if 50 is added to a number, 50 किसी नंबर में ऐड कर दिया जाए, then resultant becomes 166 two by three percent of that number. तब क्या होता है, 166 two by three percent of that number हो जाता है। ठीक, find that, uh, find the number. अब एक बात समझना, अगर नंबर को मैं बात करूं तो पहले 100 होगा, अब 66 टू बाई थ्री परसेंट इसमें ऐड हो गया, तब ये 166 टू बाई थ्री परसेंट हो रहा है। पहले नंबर 100 था, छियासठ से दो बटे तीन परसेंट ऐड करने पर 166 टू बाई थ्री परसेंट हो जा रहा है, और एक्चुअल में ऐड कितना हो रहा है, 50। एक्चुअल में ऐड कितना हो रहा है, 50। तो हम कह सकते हैं 66 टू बाई थ्री परसेंट पचास के बराबर। इसका मतलब पचास, इसका मतलब दो बटे तीन भाग पचास के बराबर। तो आपको पूरा वन चाहिए तो 50 डिवाइड बाय टू इंटू थ्री, दो से पच्चीस बार twenty five into three seventy five, twenty five into three seventy five answer आ गया। तो option fourth seventy five is our answer. ठीक है, तो ऑप्शन फोर सेवेंटी फाइव हमारा आंसर आ गया। चलिए इतनी बात क्लियर हो गई। कैसे करेंगे, लॉजिक क्लियर था। छियासठ से दो बटे तीन परसेंट ओवरऑल बढ़ रहा है और एक्चुअल में हम ऐड कितना कर रहे हैं, पचास परसेंट, तो पचास percent sixty six two by three percent के बराबर कंपेयर किया, आंसर आ जाएगा। तो आज का जो सेशन था बस वो इतना ही था। उम्मीद करते हैं आज के सेशन में जो परसेंटेज का बेसिक कॉन्सेप्ट है वो आपको क्लियर हो गया होगा। क्या परसेंटेज होता है, परसेंट कैसे काम करता है, परसेंट क्या होता है, परसेंट वैल्यू का इस्तेमाल कैसे करते हैं, फ्रैक्शनल वैल्यू का इस्तेमाल कैसे करते हैं, वो चीज़ें आपको क्लियर होंगी। तो अगले सेशन में मिलेंगे और कॉन्सेप्ट के साथ और सवालों के साथ, पर अभी के लिए दीजिए हमें इजाज़त। Thank you everyone, have a great day and enjoy yourself.